इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी गेबांटन प्लस टेबलेट दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल diabetes, दाद या, रीड की हड़ी में चोड के कारण नसों को हुए नुकसान के कारण लंबे समय तक चलने वाले यानि की पुराने दर्द के इलाज में किया जाता है यह दर्द और इससे जुड़े लक्षनों जैसे मूड में बदलाव, नीन्द की समस्या और ठकान को कम करता है ऐसा माना जाता है कि यह क्षतिग्रस्ट नसों और मस्तिश के माध्यम से यात्रा करने वाले दर्द संकेतों में हस्तक्षेप करके काम करता है इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करने से आपके शारीरिक और सामाजिक कामकाज और जीवन की समगर गुनवत्ता में सुधार होगा इसे काम करने में कुछ हफते लगते हैं इसलिए आपको इसे नियमित रूप से इस्तेमाल करने की जरूरत है भले ही आपको लगे कि यह कोई अच्छा काम नहीं कर रहा है एक बार जब आपके लक्षन दूर हो जाते हैं तब भी आपको दवा का उप्योग तब तक करते रहना चाहिए जब तक कि आपका डॉक्टर आपको बंद करने की सलाह न दे इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें इसे चबाएं कुछले या तोड़े नहीं गेबांटिन प्लस टेबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की ये इसे लिया जा सकता है लेकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए गेबांटिन प्लस टेबलेट दो दवाओं का एक मिश्रन है गेबापेंटिन और मिथाइल को बालामिन गेबापेंटिन एक अलफा दो डेल्टा लिगेंड है जो तंत्रिका कोशिकाओं की केल्शियम चैनल गतिविधी को संशोधित करके दर्ड को कम करता है मिथाइल को बालामिन विटमिन बी का एक रूप है जो माइलिन के उतपादन में मदद करता है एक पदार्ट जो तंत्रिका तंतुओं की रक्षा करता है और क्षतिग्रस्ट तंत्रिका कोशिकाओं को फिर से जीवन्त करता है साथ में वे नियूरोपैथिक दर्ड यानि की क्षतिग्रस्ट नसों से दर्ड से राहत देते हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन उन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद